एक किंद्रित मन फतरनाक मन होता है अगर आप विचार को सशक्त बना लेते हैं तब अचानक उसकी शक्ती जबरदस्थ होती है वो बस आपको देखकर ही आपको बिमार कर सकते हैं हमारे पास सरल तरीके हैं ये एक जबरदस्थ संभावना है नमस्कारम सद्गुरू ऐसा कहा जाता है कि बुरी नजर बुरी किस्मत लेकर आती है और नुकसान भी पहुचा सकती है बुरी नजर क्या होती है और इससे बचने के क्या तरीके हैं? तो क्या ऐसी चीजे होती है? हाँ लोग चीजों को प्रभावित कर सकते हैं अभी अगर बस मैं इस पानी को लेकर इसे एक मिनिट तक देखता रहूं तो हम आज ये सिद्ध कर सकते हैं कि पानी की मॉलेकिलर सनरचना बदल जाएगी तो अब अगर मैं इन्हें देखूँ तो क्या इनके अंदर के पानी की मॉलेकिलर सनरचना नहीं बदलेगी? जरूर बदलेगी ये पॉजिटिव तरीके से बदल सकती है, ये नेगिटिव तरीके से बदल सकती है दोनों संभव हैं एक केंदरित मन, खतरनाक मन होता है खतरनाक होगा या नहीं? ये उसकी मन्शा पर निर्भर करता है अगर आप विचार को सशक्त कर लें तब वो विचार बहुत शक्तिशाली बन जाता है गुस्से से भरा दिमाग, काम वासना से भरा दिमाग प्रेम से भरा हुआ दिमाग, ये सब बहुत शक्तिशाली दिमाग है इसका कारण गुस्सा या प्रेम नहीं है, बस इसलिए क्योंकि वो एक बिंदू पर केंदरित हो गया है अगर कोई चीज एक बिंदू पर केंदरित हो जाए, तो अचानक वो बहुत शक्तिशाली हो जाती है अगर आप ऐसा करें, तो ये चोट नहीं पहुँचाएगा, पर आप इसे इस तरह बना लें, तो ये चोट पहुँचाएगा, है की नहीं? क्योंकि एक बिंदू पर केंदरित हो गया है फोर्स वहिए, पर एक बिंदू पर केंदरित होने से, अचानक उसका प्रभाव बहुत बढ़ जाता है तो ये एक बिंदू पर केंदरित होना आपकी जागरूकता से हो सकता है या साधना से, या फिर गुस्से से, जब आप इस व्यक्ति पर एक तम गुस्सा होते हैं, तो आपका मन एक जगा केंदरित हो जाता है गौर कीजिए, प्यार में यहां वहां गूम सकता है, पर गुस्से और नफरत में दिमाग एक जगा केंदरित हो जाता है एक जगा केंद्रित होने से ये प्रभाव डाल सकता है तो लोग जब गुसा, नफरत, लालच के चरम पर होते हैं और वो किसी पर वाकई फोकस करते हैं तो सामने वाले के साथ कुछ चीज़ें हो सकती है मैं कह रहाँ हो सकती है, जरूरी नहीं कि होंगी ही ये इस पर भी निर्भर करता है कि आप कि स्थिती में है अगर आप इस तरह से व्यवस्थित हैं कि बाहरी प्रभाव ये तय नहीं करते कि आपके भीतर क्या होता है तो चाहे जो कोई भी आपको देखे, आप उन चीज़ों से मुक्त रहेंगे अगर आप ऐसी स्थिती में हैं, जहां लगातार आप अपने आज पास की हर चीज़ से प्रभावित होते हैं अगर आप ऐसी स्थिती में हैं, तो ये संभव है कि कुछ खास तरह के लोग आपको प्रभावित कर सकते हैं वो बस देखकर आपको बीमार कर सकते हैं यह बिलकुल संभव है ऐसे लोग भी हैं जो किसी को देखकर उनके मृत्यू का कारण भी बन सकते हैं अगर आप किसी के अंदर बस उसे देखकर परमानंद पैदा कर सकते हैं तो आप चाहें तो पीड़ा भी पैदा कर सकते हैं बस स्विच अलग है, बस इतना ही यह आपके नल की तरह है इस तरफ गुमा दे हैं तो गरम पानी, उस तरफ ठंडा पानी दिमाग भी बिलकुल ऐसे ही है इसका कई तरीकों से सकारात्मा को प्योग किया जा सकता है यह जबरदस संभावना है पर लोग इसका अलग तरह से इस्तिमाल करना चुनते हैं हम जो भी करना चाहें जो जीवन को बहतर बना सकता है जो जीवन बचा सकता है, जीवन को सुन्दर बना सकता है उसी का इस्तिमाल जीवन को नश्ट करने में उसे भयानक बनाने में भी किया जा सकता है, है न? हर दिन ये हो रहा है, टेकनोलोजी आप उसका किसी भी तरह इस्टेमाल कर सकते हैं, ये भी वैसा ही है इस शरीर और इस दिमाग का भी उसी तरह इस्टेमाल किया जा सकता है इसलिए भारती महिलाएं एक बड़ी बिंदी लगाती थी और इसे खास समगरी से बनाया जाता था हल्दी और नीबू का उप्योग किया जाता था ताकि बुरी नजर का असर ना हो खास तोर से अगर कोई स्त्री बहुत सुन्दर हो तो वो उसे और बड़ा करके लगाती थी क्योंकि स्वाभाविक रूप से लोगों की नजरें उस पर पढ़ती हैं जिसकी भौते को पस्थिती आकर्शक होती है तो उसका स्वास्थ और खोशाली और ये सब प्रभावित ना हो इसलिए वो बिंदी और बड़ी कर देती थी तो अगर आप खुद को सुन्दर मानती हैं तो आपको बड़ी आपकी छोटी है मैं समझ सकता हूँ तो इन सब चीजों में मत पढ़िये क्योंकि फिर आप सोचने लगेंगे कि अभी मेरा पेट दर्द हो रहा है क्योंकि इसने मुझे देखा मुझे सिर दर्द हो रहा है क्योंकि उसने देखा था इन सब चीजों में मत पढ़िये इसके लिए हमारे पास सरल प्रक्रिया है हम आपको आग से नहलाएंगे आप जानते हैं आग से नहाना क्या होता है? इसे क्लेश नाशन कहते हैं एसी क्रिया जो आपके इर्द गिर्द जमिय अशुद्धी को दूर कर देगी क्योंकि आपका शरीर बस यहीं नहीं है आपका शरीर यहां तक सीमित नहीं है यह आगे तक फैला है क्या आपने गौर किया है? शायद स्त्रियां पुरुशों की तुलना में इसके लिए ज्यादा समवेदन शील होती है किसी को आपको छूने की जरूरत नहीं है अगर कोई थोड़ा ज्यादा पास आ जाए और ये मनोवैग्यानिक बात नहीं है ये अलग चीज है मनोवैग्यानिक और भावनाओं के पहलू भी है इसके अलावा अगर कोई आपके बहुत पास आ जाए तो तुरंत ऐसा लगने लगता है ऐसी फीलिंग होती है होता है न कि आपको थोड़ी दूरी चाहिए उन्होंने आपको छुआ नहीं है बस यहां तक इतने से ही कुछ डिस्टरबंस पैदा हो जाता है है न क्योंकि शरीर यहां खत्म नहीं होता उर्जा इससे और आगे तक होती है कितने आगे तक यह निर्भर करता है कि आपकी जीवन उर्जाएं कितनी उल्लास्माए हैं अगर आपकी जीवन उर्जाएं एकदम उल्लास्माए हैं तो आप उर्जा से इस हॉल को भर सकते हैं नहीं तो कम से कम थोड़ी दूर ज्यादा तर लोगों के लिए यह उनके शरीर से तीन से नौ इंच की दूरी तक हो सकती है तो आप अपने शरीर पर चीजें इकठी करते हैं उसे आप धो लेते हैं उसी तरह आप कुछ दूसरी तरह की चीजें अपनी उर्जा सिस्टम पर इकठा कर रहे हैं आप इसे पानी से दो सकते हैं कुछ दूशित चीजें उससे चली जाएंगी ऐसे ही हम आग का इस्तिमाल करते हैं जिसे आप दृष्टी कह रहे हैं, क्या ऐसा ज़रूरी है कि ये किसी के देखने से हो रहा है या नहीं, वो पक्का नहीं है। पर आपके आसपास के जीवन का प्रभाव, निश्चित ही आपके एनर्जी सिस्टम पर हो रहा है। अगर आपके पास अपने भीतर कोई आध्यात्मिक प्रक्रिया है, यानि आप किसी तरह की क्रिया या ध्यान की कोई प्रक्रिया कर रहे हैं, तब आपको इन सब चीजों की जरुरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आप खुद को भीतर से साफ करना जानते हैं।